आज हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चों? आज का हमारा टॉपिक है 11th क्लास के सेवेंथ चैप्टर का पार्ट सेवन, यानी सेवन ही चैप्टर है और पार्ट भी हमारा सेवन है क्योंकि हम आज कॉकरोच के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिससे कि हमें बहुत ही ईयू वाली फीलिंग आती है। ईयू यानी कि मतलब no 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 cockroach no please, ऐसा फीलिंग आती कि नहीं आती है? कौन कौन कॉकरोच से डरता है? मैं नहीं डरती हूँ, ठीक है, मुझे बिल्कुल भी कॉकरोच से डर नहीं लगता, मैं तो उसको पटाख से मार सकती हूँ, हाँ या ना, मुझे बस छिपकली से डर लगता है, ठीक है। तो जो कॉकरोच है उसको देखते ही जब तक वो एकदम कॉर्नर में है तो हमें ऐसा लगता है कि भाई अब कुछ भी ना होगा, लेकिन जो लोग डरते हैं कॉकरोच से, यदि वो पास में आ जाए तो उसकी तो जान ही निकल जाती है। तो आज हम उसी की संरचना के बारे में पढ़ने वाले हैं, उसी की अनाटॉमी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इतना सा जो जीव है वो अंदर से क्या-क्या लिए हुए होता है वो हमें आज देखना है। तो इंटरेस्टिंग है ना, और इंटरेस्टिंग के साथ साथ बच्चों इसमें से क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं फॉर द नीट एग्जामिनेशन और 11th के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बी फोकस्ड, मजाक मस्ती चलती रहती है, लेकिन जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, तो बी सीरियस क्वाइटली, ठीक है। अब हमें देखना है कॉकरोच के बारे में। कॉकरोच को हम बोलते हैं तिलचट्टा, ठीक है, क्या बोलते हैं? तिलचट्टा। तो सबसे पहले बच्चों इसके संघ की या फाइलम की बात करें तो ये ऑर्थोपोडा संघ में आता है, संधिपाद वाले में, क्योंकि इसके पास क्या है? पैर है गमन करने के लिए। आप बोलोगे कि मैम ये तो उड़ भी सकता है, हाँ ये समटाइम उड़ भी सकता है, वो हम आगे पूरी संरचना पढ़ेंगे कि कब उड़ता है, कैसे उड़ता है, कौन से वाले पंख से उड़ता है, ठीक है। तो ये जो संघ है वो कौन से संघ से है? ऑर्थोपोडा से है। इसका फाइलम क्या है? ऑर्थोपोडा संधिपाद, ठीक है। वर्ग, इसका जो वर्ग है वो कौन सा है? इंसेक्टा है, यानी ये इंसेक्ट होता है। क्या है कॉकरोच? क्या है? इंसेक्ट है, एक कीट है। आया समझ में? कॉकरोच किस वर्ग में आता है? इंसेक्ट में आता है। क्लियर कहानी? तो जो स्वभाव एवं प्रकृति, अब सोचो, आप खुद सोचो, कॉकरोच के स्वभाव के बारे में हमें पढ़ना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि एग्जामिनेशन है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, हाँ है ना, कि मतलब कॉकरोच के स्वभाव, जो भाई कॉकरोच को मार देता है, क्या उसके स्वभाव के बारे में पढ़ना चाहेगा क्या? हाँ है ना, मतलब मारने से पहले एक बार भी सोच रहे होगे क्या कि इसका स्वभाव कैसा होगा, इसका हैबिटेट कैसा होगा, भाई दिखाओ और पटाख से मारना है, मैं तो ऐसे ही करती हूँ, ठीक है। तो स्वभाव एवं प्रकृति, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि जीवों की हत्या करना और ये सब चीज़ें, ये एक बाद वाला टॉपिक है, मैं मानती हूँ बहुत गलत है, लेकिन अभी उस चीज़ को आप कोरिलेट मत कर लेना प्लीज़, ठीक है। अभी हमारा सिर्फ एक मजाक चल रहा है, क्योंकि मजाक में हम इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ रहे हैं, फाइन। ये मुक्त जीवी रात्रिचर प्राणी है। कैसे है ये? मुक्त जीवी रात्रिचर प्राणी है, यानी कि जब हमारे किचन की, जो हमारा रसोई घर होता है, उसकी लाइट ऑफ हो, तो ये अपनी जो एक कहते हैं ना, एक सभा बिठा लेते हैं, कि रसोई के इस कोने में जाना है कि रसोई के उस कोने में जाना है, कि हमें यहाँ से खाना है, इस प्लेट पे जाना है या इस वाले बर्तन पे जाना है। आप सोच रहे हो कि कॉकरोच इतने अत्याचारी होते हैं, इतने सारे रोग करते हैं ये कि मतलब बता नहीं सकते, इतना ज़्यादा डाइजेस्टिव सिस्टम बिगाड़ सकते हैं हमारा, आप पर, मतलब कल्पना भी नहीं कर सकते। छोटे बच्चों को तो बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये जो है रात्रिचर प्राणी है, बिकॉज ऑफ ये जैसे ही अंधेरा होता है वैसे ये निकलना शुरू करते हैं और अपना कार्य करना शुरू करते हैं, अपनी सभा बिठाते हैं और सबको अलग-अलग दिशाओं में छोड़ देते हैं कि तुम यहाँ से खा लो, वहाँ से खा लो, ये भी खा लो और वो भी खा लो। ये ओमनीवोरस होते हैं। ओमनीवोरस क्या है ये? ओमनीवोरस होते हैं। क्या है ये? ओमनीवोरस। ओमनीवोरस बोले तो सर्वाहारी, जो आ रहा है खा रहे हैं, जो आ रहा है वो खा रहे हैं। भाई ये भी आने दो, वो भी आने दो, मतलब कोई टेस्ट वेस्ट नहीं है इन लोगों का, है ना। इनका कोई टेस्ट नहीं है, कोई चॉइस नहीं है कि नहीं मुझे तो यही वाला फूड खाना है, मुझे तो, मुझे तो यही वाला फूड खाना है। ऐसा नहीं जैसे हमें कुछ लोग बोलते हैं ना, मुझे तो ये वाली सब्जी पसंद है, मुझे तो ये वाला फ्रूट पसंद है। बट कॉकरोच के केस में जो आ रहे हैं आने दो, आने दो भाई, आने दो, हम बहुत तगड़े वाले फूड ही हैं ये, है ना। पेपर मिले पेपर खा लेंगे, कचरा मिले कचरा खा लेंगे, खाना मिले खाना खा लेंगे। ओमनीवेयर, ठीक है, ओमनीवार्स है, सॉरी ओमनीवोरस है ये, यानी कि सर्वाहारी है, है ना। ओमनीवेयर नहीं, ओमनीवार्स, ओमनीवार्स यानी कि जो सब कुछ खाते हो, ठीक है। आया समझ में? जो मांसाहारी शाकाहारी के बीच में मतलब सब कुछ जो आ रहा है वो खा रहे हैं, है ना, वो क्या होते हैं? सर्वाहारी, ओमनीवोरस उसको कहते हैं। तो कॉकरोच की कोई लिमिट नहीं है खाने की, ठीक है। फिर ये नम व अंधेरे वाले क्षेत्रों में बहुतायत में मिलेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया, जहां पर बिल्कुल अंधेरा या थोड़ी सी सीलन या नम जो जगह होती है वहां पर ये बहुतायत में इजीली, यानी कि इनका हैबिटेट कहाँ पर है कि अंधेरे वाले क्षेत्र में, और जो नहा, जहाँ पर नमी होगी उस क्षेत्र में ये इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। ये तेजी से दौड़ सकते हैं सच्ची में, मतलब जैसे ही आपने देखा, आपने उठाई झाड़ू और अरे कहाँ गया, इधर गया उधर गया, है ना, ऐसा लगता है। क्यों? क्योंकि तेजी से दौड़ लेते हैं। इनको तो रेस में पार्टिसिपेट करना चाहिए क्योंकि ये तेजी से दौड़ सकते हैं। अब विपदा की स्थिति में उड़ भी सकते हैं। आप सोचो क्या स्वभाव है इनका, है ना, कि भाई जैसे ही एक अपन ने उठाई हमको पता लग गया और इसको भी पता लग गया कि ये तो झाड़ू पड़ने वाली है, है ना, चप्पल पड़ने वाली है, तो ये बंदे ने क्या किया, अपने पीछे वाले पंख खोले और उड़ना भी शुरू किया। दैट मीन्स ये जो कॉकरोच होते हैं ये उड़ने में भी सक्षम होते हैं, यानी संधिपाद तो है, चल तो सकता ही है, तेजी से दौड़ भी सकता है और ऊपर से ऊपर उड़ भी सकता है। सोचो कितना खतरनाक है, है कि नहीं। फिर हम देख रहे हैं बाहरी आकार की। अब आ रहे हैं हम इसके एक्सटर्नल जो इसका स्ट्रक्चर है, है ना, जो इसकी बाहर इसकी आकार की है, उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। तो कॉकरोच जो होता है वो चमकदार है ना, ब्राइट कलर का होता है। जैसे अब इसकी मतलब आप कभी इसके विंग्स देखोगे ना बच्चों, मतलब जैसे देखो वी आर स्टूडेंट ऑफ साइंस, है ना, जब हम विज्ञान के छात्र हैं तो हमें ये नहीं सोचना है कि क्या है और क्या नहीं है, ये गंदा है और वो है, ये है, ये देखो अपने लिए बिल्कुल परे होती है ये बातें, क्योंकि ये हमारे स्टडी का टॉपिक है, ये हमें इसको पढ़ना ही पड़ेगा, हाँ या ना। तो हमें क्या करना है, जैसे आप कॉकरोच को देखोगे लैब में तो आपको लगेगा कि जो इसका बाहरी आवरण है एकदम शाइनी होता है, brownish, red to brownish colour में होता है, शाइनी होता है। ये भूरे अथवा काले रंग के सपाट शरीर वाले प्राणी होते हैं। इनका शरीर कैसा होता है, सपाट होता है और भूरा, तो मैंने ब्राउनिश टू ब्लैक, जैसे हमारा केचुआ रेड टू ब्राउन था, हाँ या ना, वैसे ही ये क्या हो रहा है। और कभी-कभी आपने देखा होगा इनका रंग येलो भी होता है। जब ये छोटी अवस्था में होते हैं, जब ये शिशु या शैशवावस्था में होते हैं तो ये येलो येलो कलर के फॉर्म में होते हैं और कुछ तो व्हाइट फॉर्म में भी होते हैं। इनके डिफरेंट काइंड ऑफ कलर्स होते हैं। देखो रंग भी अलग अलग है इनके, मतलब जो अपन वयस्क रूप से देखें तो इनका जो कलर होता है वो कैसा होता है, ब्राउन टू ब्लैक, बट अब कभी कभी येलो कलर के भी हो सकते हैं और जो एकदम शैशवावस्था होती है उसमें व्हाइट कलर के भी होते हैं। क्लियर हो गई बात? तो रंग के बारे में आपको समझ में आ गया इसका। उष्णकटिबंधीय भाग में चमकीले पीले, लो आ गया, जो उष्णकटिबंधीय भाग होंगे वहां पर ये चमकीले पीले, लाल अथवा हरे रंग के, और एक ग्रीन कलर का कॉकरोच तो मैंने भी नहीं देखा, ठीक है, ग्रीन कलर का कॉकरोच भी यहाँ पर मिल जाएगा। कहाँ पर? जो उष्णकटिबंधीय भाग होंगे। तो आपका ये कार्य है क्या, उष्णकटिबंधीय भाग सर्च करो, ठीक है, क्या होता है और कहाँ कौन कौन से क्षेत्र में, उष्णकटिबंध के कौन कौन से क्षेत्र में ग्रीन कलर का कॉकरोच मिलता है, मुझे भी जानना है, ठीक है, मैं भी सर्च करूंगी, आप भी सर्च करो, जिसको जो आंसर आ जाए वो पहले बता देना, ठीक है, मजा आएगा। इनमें लंबी श्रृंगिका, ठीक है, एंटीना, एंटीना लेके घूमते हैं भाई साहब जी, यानी कि एंटीना लेके घूमेंगे जो कि क्या करेंगे, इधर देखेंगे उधर देखेंगे, कहाँ क्या क्या मैसेज आ रहे हैं, कहाँ से खाने की खुशबू आ रही है, कहाँ पर किस तरह का एनवायरनमेंट है, उसको क्या करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, मैसेज के द्वारा कन्वे करेंगे। तो ये लंबी श्रृंगिका, ये देख रहे हो यहाँ पर, ये वाला जो है ये क्या है, इसके एंटीना है। कभी हमारी टीवी, जब बहुत पुराने ज़माने में जो टीवी होता था उस पर एंटीना लगा होता था और बच्चे ठीक करने जाते थे, आया कि नहीं आया, नेटवर्क आया कि नहीं आया, और हम टीवी को बजा बजा के बजा बजा के, अरे मम्मी नहीं आया, अरे दादू जी नहीं आया, है ना। तो यहाँ पर जो इनकी श्रृंगिका है, यानी कि जो इनका एंटीना है वो क्या करेगा, पैर अथवा ऊपरी शरीर की भित्ति में चपटी वृद्धि होती है और ये क्या करते हैं, सिर को ढकी रहती है। जो इनकी श्रृंगिका है, एंटीना है, वो सिर से ढकी रहती है, ठीक है, सिर को ढके रहती है, सॉरी। अब नेक्स्ट देखते हैं अपन क्या है, इनका आकार, भाई इनका साइज क्या है, हाँ ना, इनका साइज क्या है, तो जो 0.25 टू 3 इंच, भाई इनका जो साइज है वो क्या है, 0.25 से लेकर के 3 इंच तक, दैट मीन्स कितने सेंटीमीटर, 0.6 टू 7.6 सेंटीमीटर। भैया कॉकरोच इतना बड़ा भी होता है जब इसको अच्छा खाने को मिल जाए, है ना भैया। जितना खाने को दोगे तो आराम से जिएगा कि नहीं जिएगा, अपना शेप भी बढ़ाता है, अपना साइज भी बढ़ाता है, हाँ है ना। तो 7.6 सेंटीमीटर तक ये लंबा हो सकता है, सही। सामान्य वयस्क कॉकरोच जाति पेरिप्लेनेटा अमेरिकाना, याद रखना है, ठीक है। जाति पेरिप्लेनेटा अमेरिकाना जो है वो seventy four, thirty four to fifty three मिमी लंबा होता है। खंड, सेगमेंट, इसमें भी सेगमेंट, वैसा सेगमेंट नहीं जैसे अपन ने कैच में पढ़ा, बहुत सारी सेगमेंट नहीं है यहाँ पर, यहाँ पे कुछ कुछ सेगमेंट है। कैसे? तो शरीर जो है मुख्यतः तीन खंड में, भैया ये तो तीन खंड में ही होता है, मतलब जो कॉकरोच का जो शरीर है वो कितने खंडों से मिलकर बनता है? बेसिकली वो तीन खंडों से मिलकर बना होता है। कौन कौन से? ठीक है, सिर यानी कि हेड पार्ट, वक्ष और उधर यानी कि जो एब्डोमेन वाला पार्ट होता है, और जो वक्ष होता है यानी कि थोरेक्स, ठीक है। ये तीन पार्ट जो है कॉकरोच में हमें देखने को मिलता है, हेड पार्ट, थोरेक्स पार्ट और हमारे उसका जो एब्डोमेन पार्ट है वो वाला। समझ में आया? तो ये तीन पार्ट हमें देखने को मिलेगा। बाह्य आवरण, तो अब हम देखेंगे बाह्य आवरण, कॉकरोच के बाह्य आवरण कैसा होता है। आकार हमने देख लिया, हमने शेप देख लिया, उसका कलर देख लिया, अब देखेंगे बाह्य आवरण कैसा है यानी कि एक्सोस्केलेटन। क्या देखेंगे अपन? एक्सोस्केलेटन के बारे में पढ़ेंगे कि इसका एक्सोस्केलेटन कैसा होता है, किसका भाई? कॉकरोच का, ठीक है। तो इसका पूरा शरीर एक मजबूत काइटिन युक्त, जो इसका जो शरीर है वो कैसा होता है, एक मजबूत काइटिन से मिलकर बना होता है, और ये कैसा होता है, बेसिकली भूरे रंग का होता है। बच्चों मैं एक ड्राइंग कर रही हूँ यहाँ पे कॉकरोच की, जो कि मेरी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बट I am trying, क्योंकि ट्राई करना अच्छी बात होती है, इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, ट्राई कर रही हूँ ताकि मैं ये बता सकूँ कि कॉकरोच के जो विंग्स होते हैं या उसके जो ऐसे कुछ भी होता है वो क्या-क्या होता है, किस तरीके से ये पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। इसलिए एक ड्राइंग बना रही हूँ जो कि मेरी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बट फिर भी मैं बना रही हूँ, ठीक है। हम्म, और यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, नौ दस, क्योंकि दस खंडों में होता है। तो जैसा कि हमने पहले पढ़ा कि जो एक कॉकरोच है उसका शरीर कैसा होता है, तीन खंडों में विभाजित होता है। तीन खंड कौन कौन से हैं बच्चों? ये हो गया हमारा हेड पार्ट, सिर, ये जो पार्ट है ये हो गया हमारा थोरेक्स यानी कि, सॉरी थोरेक्स यानी कि वक्ष वाला पार्ट, और ये जो पार्ट है हमारा ये हो गया हमारा उदर वाला यानी कि एब्डोमेन वाला पार्ट, ठीक है, एब्डोमेन। तो बच्चों आपको पता है थोरेक्स तीन भागों में बटी है, जो भी अपन आगे पढ़ेंगे, डोंट वरी। तो थोरेक्स जो है हमारी, जो थॉरेक्स है वो भी थ्री पार्ट्स में बटी होती है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। अभी हमें जो बताना है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो एब्डोमेन है वो दस खंडों में बटा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। दस खंडों में हमारा एब्डोमेन है। हमारा बोले तो कॉकरोच का, ठीक है, कंफ्यूज नहीं हो रहा कहीं आप सोचो कि अरे अपने तो दस नहीं है, है ना, ऐसा नहीं करना है। अभी अपन कॉकरोच के बारे में पढ़ रहे हैं और अपनी बात होती है तो अपन बोलते हैं ना यार अपना, हमारा, है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है, समझ में आ गया। तो हम बात कर रहे हैं अभी कॉकरोच के बाहरी आवरण के बारे में कि भैया इसका जो शरीर है वो तीन भागों में, ये तो अभी मक्खी लग रही है ना, लेकिन ये मक्खी नहीं कॉकरोच है, अब ऐसे ही बना सकती हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बोला कि तीन भागों में बना हुआ है, ये हो गया सिर वाला पार्ट, ये इसका थॉरेक्स वाला पार्ट और ये इसके खंड है जो दस खंड है, इसका अपन को नाम नहीं लेना है, लेकिन थॉरेक्स वाले के नामकरण हमें करने होंगे, ठीक है। तो ये बोल रहा है भैया इसका जो शरीर है, जो इसका भारी आवरण है वो काइटीन का बना हुआ है। हाँ, ये तो काइटीन का बना हुआ है और ये काइटीन कैसा है, इसको मजबूती प्रदान करती है, ठीक है। अब प्रत्येक खंड में बच्चों, उदर में दस खंड है, दैट मीन्स प्रत्येक खंड में, वक्ष में तीन खंड है यानी कि प्रत्येक खंड में, और पूरे कॉकरोच के तीन खंड है यानी कि प्रत्येक खंड में। आप समझ रहे हो मेरे कहने का क्या मतलब है? क्योंकि प्रत्येक पूरा शरीर जो है वो काइटीन के बना है और प्रत्येक खंड, बोले तो सिर, बोले तो वक्ष, चाहे उसका तीन खंड हो, बोले तो उदय, ये अपना उदर जिसमें कि दस खंड हो, लेकिन प्रत्येक खंड की बात करें, एक एक खंड, कोई का भी खंड नहीं छोड़ रहे अपन, तो प्रत्येक खंड में बाहरी कंकाल में मजबूत पट्टिकाएं होती है। जो ये प्रत्येक खंड है, पूरे शरीर के बारे में बात हो रही है, प्रत्येक खंड में मजबूत पट्टिकाएं होती है, ठीक है। क्या होती हैं? पट्टिकाएं होती है, जिन्हें हम क्या कहते हैं? कटक, बोले तो स्क्लेरोटाइज, ठीक है, स्क्लेराइटिस। स्क्लेरोटाइज जो होता है बच्चों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, नीट में पूछी जाती है, और ये दो तरीके से बटी होती है। कैसे? अब यहाँ देखो एक डायग्राम दिखा रही हूँ, एक खंड ले रही हूँ मैं, मान लीजिए अपन ने एक खंड ले लिया, क्या ले लिया? खंड ले लिया। अब ये जो, सॉरी, ये जो खंड है ये है पृष्ठ, है ना, पृष्ठ सतह बोल रही हूँ एक बार, और ये मैं बोल रही हूँ अधर सतह, ठीक है। और आपको पता है ये जो पूरा है, इसका जो ये पूरा आवरण है, ये किसका बना हुआ है? काइटीन का, और इसको हम क्या बोल रहे हैं? स्क्लेरेटाई, स्क्लेराइट्स, ठीक है, स्क्लेराइट्स बोल रहे हैं अपन, क्या बोल रहे हैं? स्क्लेराइटिस। क्यों? क्योंकि काइटीन का बना हुआ है, पट्टिकाएं हैं, कटक है यहाँ पर। और ये कटक की जो पृष्ठ सतह है, बोले तो पृष्ठ वाली, इसको बोलते हैं पृष्ठकांश। क्या बोलते हैं? पृष्ठकांश। इस पृष्ठकांश को इंग्लिश में बोलते हैं अपन टेग्यूमन। क्या बोलते हैं? टेग्यूमन। क्या बोलते हैं? टेग्यूमन, यानी कि टेग्यूमाइट, है ना। जब अपन एक, एक वचन में बोलेंगे तो टेग्यूमन और बहुवचन में बोले तो टेग्यूमाइट, ठीक है। और जब अपन अधर वाले की बात करेंगे, अधर कांच, है ना, ये वाली सतह की, ये वाली सतह की, ये वाली पट्टिका की बात करेंगे तो इसको हम बोलते हैं स्टर्नम। क्या बोलेंगे? स्टर्नम, ठीक है, स्टर्नम बोलेंगे स्टर्माइट, है ना, स्टर्नम स्टर्माइट। आया समझ में? तो हमने बोला दो सतह है, पृष्ठ सतह और, लेकिन क्या बगल वाली सतह को भी कुछ बोलते हैं? वैसे तो नहीं पूछा जाता, हमारे नीट में भी नहीं पूछा जाता, हमारे एग्जाम में भी नहीं पूछा जाता है, लेकिन हमारे को इन्फॉर्मेशन तो होनी चाहिए, नॉलेज तो होनी चाहिए, क्या कहते हैं। तो इसको हम बोलते हैं प्लूरा। क्या बोलते हैं? प्लूरा। क्या बोलते हैं? प्लूरा। ये जो साइड वाली जो पट्टक है, है ना, जो साइड वाली जो पट्टिकाएं हैं, कटक है, उसको हम बोल रहे हैं प्लूरा। अब ये खंड आपस में एक पतली महीन, एक पतली और महीन लचीली झिल्ली से जुड़े हुए होते हैं। यानी कि ये जो एक लाइन है और ये लाइन है, ये लाइन है, ये लाइन देखो आपस में यूं है, यूं जुड़ी हुई है, यूं जुड़ी हुई है, यूं जुड़ी हुई है, यूं जुड़ी हुई है। भाई आपको लगता है कि मैं मान सकती हूँ कि जो शरीर है कॉकरोच का वो काइटिन से बना हुआ है। कैसे बना हुआ है? काइटिन से, मजबूत काइटिन से। तो क्या वो शरीर पिचकता नहीं होगा? भाई थोड़ा तो फ्लेक्सिबल होगा ना मूवमेंट के लिए, किसी भी चीज़ के लिए भाई चलेगा तो आगे पीछे तो होगा उसका शरीर, मूवमेंट तो दिखाएगा। तो जो फ्लेक्सिबिलिटी देती है इस खंडों को, इन खंडों को जो फ्लेक्सिबिलिटी दे रही है, वहां पर एक संधि होती है। क्या होती है? संधि होती है, और इसको हम बोलते हैं संधिगारी झिल्ली, यानी कि हम इसको बोलते हैं इंग्लिश में आर्थोरोडियल मेम्ब्रेन। आर्थोरोडियल मेम्ब्रेन क्या बोलते हैं? आर्थोरोडियल मेम्ब्रेन बोलते हैं किसको? जिससे कि जो कॉकरोच के जो खंड है, जो सेगमेंट है, या फिर हम कहें कॉकरोच का जो शरीर लचीला बनता है, वो इसी झिल्ली के कारण बनता है, जिसको हम बोलते हैं आर्थोरोडियल मेम्ब्रेन। क्लियर यहाँ की कहानी? खंड आ गया, प्लूरा साइड वालों को कहते हैं, ऊपर वाले को पृष्ठकांश, नीचे वाले को अधरकांश, जिसको हम इंग्लिश में बोल सकते हैं क्या क्या, टेग्यूमेन और स्टर्नम। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गई चीजें। फिर हमने बोला ये तीन खंडों से मिलकर बनता है और प्रत्येक खंड में भी अलग अलग खंड होता है, और ये खंड की जो संरचना है वो अपन ने यहाँ दे दी। आशा करती हूँ यहाँ तक की समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं सिर। अब अपन प्रथम खंड पढ़ रहे हैं कॉकरोच का, सिर के बारे में। शरीर के अग्रभाग में स्थित सिर त्रिकोणीय होता है, यानी कि ट्रायंगुलर होता है, यानी कि ये ऐसे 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 इजीली हर दिशाओं में मूव कर सकता है। कैसा होता है इनका जो इनका सिर है, जो इनका सिर है वो कैसा है? ट्रायंगुलर है। क्या है? ट्रायंगुलर है, ताकि ये आराम से देखो ये वक्ष से समकोण पर लगा होता है और इनकी गर्दन जो है ये लचीली होती है जो सभी दिशाओं में घूमती है, क्योंकि सर क्या है, ट्रायंगुलर है, ये जो वक्ष है ये ऐसे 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 घूमता है और अपनी जो ये श्रृंगिकाएं हैं उससे देखता है कि हाँ यहाँ भोजन है, यहाँ भोजन है, और वहां दौड़ के चला जाता है, है ना, ऐसे क्योंकि तेज दौड़ता है, हाँ है ना। तो ये क्या करता है, यहाँ पर ये त्रिकोणीय होता है और वक्ष से समकोण पर लगा होता है, जो वक्ष है, है ना, ये जो इसकी गर्दन, सॉरी यहाँ पर तो है नहीं, अभी अपन ने पीछे डायग्राम बनाया, ये जो वक्ष है इसके 90 डिग्री के एंगल पे जुड़ा रहता है, समकोण पे ये जुड़ा रहता है। ये छह खंडों के मिलने से बनता है, यानी कि सिर में कितने खंड पाए जाते हैं, क्वेश्चन, सिर में कितने खंड पाए जाते हैं, छह खंड पाए जाते हैं। वक्ष में कितने खंड पाए जाते हैं, तीन खंड पाए जाते हैं। उदर में कितने खंड पाए जाते हैं, दस खंड पाए जाते हैं। सिर में छह खंड, उदर में दस खंड, वक्ष में तीन खंड, यानी कि इसका शरीर भी खंडों से ही बना है, हाँ या ना, है ना। तो गर्दन लचीली होने के कारण सभी दिशाओं में क्या हो सकती है, मूवमेंट कर सकती है, घूम सकती है। सिर संपुटिका पर एक जोड़ी संयुक्त नेत्र होते हैं, यानी कि इनके पास क्या है, कंपाउंड आईज। क्या है, कंपाउंड आईज। ये देखो इतनी सुंदर सुंदर आंखें जिनसे ये भोजन ढूंढता है, ऐसे करके क्या करता है ये, अपना भोजन ये ढूंढता है, हाँ या ना। नेत्र इनके पास कैसे हैं, कंपाउंड आईज है। क्या है इनके पास, कंपाउंड आईज है। क्लियर हो गई बात, कंपाउंड आईज प्रेजेंट है। सिर संपुटिका पर एक जोड़ी संयुक्त नेत्र होते हैं। आंखों के आगे झिल्ली युक्त सॉकेट से धागे जैसी एक संरचना मिलती है, है ना। जो आईज है, ये देख रहे हो इसकी आईज, इसके आगे सॉकेट, ये आईज देख रहे हो, कलर चेंज करूं क्या बच्चों, ये देखो, ये यहाँ पर ये डायग्राम देख रहे हो, यहाँ पर ये देखो संवेदी अंग है, ये ये इसके संवेदी अंग है, श्रृंगिकाएं हैं जो यहाँ से क्या हो रही है, निकल रही हैं, ठीक है, आंख के इधर से यूं श्रृंगिकाएं निकल रही हैं। श्रृंगिका संवेदी ग्राही उपस्थित होती है, यानी कि इनमें क्या होते हैं, रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं जो कि वातावरणीय दशाओं को मापने का कार्य करता है। यानी कि आंखें, गर्दन जो घूमती रहती है, ऐसे ट्रायंगुलर सर है, और इसकी श्रृंगिकाएं कितना महत्वपूर्ण कार्य करते हैं, इसके लिए पूरा एक अनुकूलन वातावरण दे देते हैं। प्रतिकूल वातावरण मतलब प्रतिकूल वातावरण हो तो भी बता देंगे, कोई परेशानी है भैया पीछे से झाड़ू वाली आ रही है, है ना, पीछे से चप्पल आ रही है, तो मतलब वातावरण इनको पता लग जाता है। फाइन। अब हम देखेंगे नेक्स्ट, सिर के आगे वाले छोर पर उपांग लगे होते हैं। जो सिर का आगे वाला जो छोर है उस पर क्या पाए जा रहे हैं, उपांग लगे होते हैं जो कि काटने व चबाने वाले मुखांग बनाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो उधर की तरफ, सॉरी इधर देखो, ये यहाँ पर क्या होता है, इसके मुखांग जैसे लेब्रियम, लेब्रम देख रहे हो, ये है इसका लेबियम यानी कि नीचे वाला ओष्ठ, लेबियम। लेबियम यानी कि नीचे वाला ओष्ठ जहां से जीभ निकलेगी, खाने के लिए जीभ निकलेगी, नीचे वाला जो ओष्ठ है इसको हम बोल रहे हैं लेब्रियम, और जो ऊपर वाला ओष्ठ है, ऊपर वाला जो होठ है उसको बोलेंगे लेब्रम, ठीक है। ये लेब्रम, ये लेब्रियम। फिर हमने बोला ये देखो ये लेब्रम हो गया, ये हमारा लेब्रियम हो गए, हो गए लेब्रियम। अब ये जो है मैंडिबल, ये आप देख रहे हो अंदर की तरफ जो है ये मैंडिबल यानी कि मुख की तरफ, अंदर की तरफ। फिर यहाँ पर ये है मैक्सिला, ये देखो ये जो इस तरीके से है, ये पैर जो है इसके, ये क्या है इसके मैक्सिला है, है ना। अब क्या होगा यहाँ पर, ये वाली आप चीज देख रहे हो हाइपोफैरिंक्स, इंपॉर्टेंट है हाइपोफैरिंक्स। पूछा जाता है कि हाइपोफैरिंक्स क्या है, जीभ, इसकी जीभ का नाम है हाइपोफैरिंक्स। अपन तो टंग बोल लेते हैं, इसको बोलते हैं हाइपोफैरिंक्स, ठीक है। तो क्या क्या हुआ, एक जोड़ी चिबा का अस्थि यानी कि निचला जबड़ा, निचला जबड़ा क्या बोलेंगे अपन, लेबियम, और ऊपरी जबड़े को हम बोलेंगे लेबिया, ठीक है। फिर एक अधर ओष्ठ, एक अधोग्रसनी यानी हाइपोफेनिक्स, ठीक है, जो किसका कार्य करती है, जीभ का कार्य। जो अपनी टंग है वो यहाँ पर क्या है, एक अधोग्रसनी है, हाइपोफैरिंक्स है, जो कि क्या करेगा, मुखांगों से घिरा होता है और ये जीभ का कार्य करती है। क्लियर हो गई बात। वक्ष यानी कि थोरेक्स पे आ गए अपन, सेकंड पार्ट पे आ गए, कॉकरोच के सेकंड पार्ट पे आ गए। तो तीन भागों से बटा होता है, अग्रवक्ष, मध्य अक्ष और पश्च अक्ष। कैसे, कलर चेंज कर लो, ये देखो, इसको हम बोलेंगे प्रोथोरेक्स। क्या बोलेंगे, प्रोथोरेक्स। मध्य वक्ष यानी कि मिड थोरेक्स, यानी कि मिड थोरेक्स। पक्ष वक्ष यानी कि मेटाथोरेक्स, यानी कि मेटाथोरेक्स। आया समझ में? मेटाथोरेक्स, मिड थोरेक्स और प्रोथोरेक्स, तीन पार्ट हैं, तीन खंड हैं। सिर वक्ष से अग्रवक्ष, ठीक है, जो सिर वक्ष है उससे अग्रवक्ष तक एक छोटे प्रसार द्वारा जुड़ा रहता है, जिसको हम क्या कहते हैं, गर्दन। भाई सिर उधर, बीच का पार्ट गर्दन, ठीक है, वक्ष। प्रत्येक वक्षीय खंड में एक जोड़ी टांगे पाई जाती है, जैसा मैंने डायग्राम में बनाया था। देखें अपन एक बार मेरा डायग्राम देखेंगे, फिर बुक वाला डायग्राम भी देखेंगे। ये देखो, ये वक्ष है, यहाँ पर मैंने क्या बनाया है, इसकी टांगे, संधिपात बनाए, हाँ या ना, टांगे बनाई है अपन ने। देखें जरा कहाँ गया, ये रहा। प्रत्येक वक्षीय खंड में एक जोड़ी टांगे पाई जाती है, अपने अपने चित्र में देख लें आप। ये देखो, ये निकल रही है यहाँ से, दिख रहा है, कलर चेंज करूं, ये देखो, ये देखो, दिख रही है आपको यहाँ पे, ये क्या है, इसकी टांगे हैं, है ना। और ये कहाँ से निकल रही हैं बच्चों, प्रत्येक वक्षीय खंड से। तीन वक्षीय, तीन वक्षीय खंड है, कौन कौन से, प्रोथोरेक्स, मिडथोरेक्स और मेटाथोरेक्स। तो एक खंड, दूसरा खंड और तीसरा खंड, ये लो एक जोड़ी, ये लो दो जोड़ी और ये लो तीन जोड़ी। ऐसे ही होता है कॉकरोच के, ऐसे निकले होते हैं ना, एक फिर दो और ये तीन, है ना, एक दो तीन, इस तरीके से इसके वक्ष जो है इसके तीनों खंड हैं, तीनों खंड से एक जोड़ी पैर निकल रहा है, यानी कि तीन हो गए इसके पास, छह पैर हो गए एक तरह से देखा जाए। कक्षांग यानी कॉक्सा, शिखरक, ट्रोकोमीटर, उर्विका, फीमर यानी कि जो पैर है। भाई आपको सिर्फ नाम याद करना है इसमें और कुछ भी नहीं देखना कि क्या क्या कार्य क्या होता है, सिर्फ नाम याद रखना है कि जो टांग है उसके कौन कौन से भाग होते हैं। तो कक्षांग, शिखरक, उर्विका, अंतर्जांगिका, गुल्फ, ठीक है। वक्ष भाग से दो जोड़ी पंख निकलते हैं, दो जोड़ी पंख भाई, दो जोड़ी। आप अपन तो आज तक कॉकरोच का ऊपर वाला ही पंख देखा है, जो एक जोड़ी पंख है वही देखा है अभी तक, जो ऐसे से भागते जो उसके पीछे इतना ब्राउन कलर का जो होता है ये वाला है ना, अभी तक हमने सिर्फ इसका यही वाला पंख देखा है। ये नीचे भी एक पंख होता है, है ना, नीचे भी एक पंख होता है। तो पंखों का प्रथम जोड़ा मध्य वक्ष से, मध्य वक्ष यानी कि आपसे क्वेश्चन आ सकता है, एक बार कलर चेंज कर लूं, हाँ, तो जो पंखों का प्रथम जोड़ा है मध्य वक्ष है, है ना, मध्य वक्ष को मैंने क्या बोला था अभी, मिड थोरेक्स, है ना। तो जो प्रथम जोड़ा है वो मिड थोरेक्स से निकलता है तथा दूसरा जो है पक्ष से यानी कि मेटाथोरेक्स से, क्या होगा, मेटाथोरेक्स से निकलता है, हाँ या ना। तो ये देखो जो आगे वाला है ये दिख रहा है यहाँ पे बच्चों, ये दिख रहा है, हाँ या ना। तो ये जो पार्ट होगा ये कौन सा होगा, जो पहले वाला पंख है वो मिड से निकल रहा है और जो बाद वाला है ये कहाँ से निकल रहा है, मेटा। ये देखो ये रहा मेटा और ये वाला जो है वो हो गया हमारा यहाँ वाला। आया समझ में, पंख वाली बात आ गई। अग्र पंख देखो मध्य वक्ष से निकलते हैं यानी कि मिड थोरेक्स से निकलते हैं। ये अपारदर्शी व हरे रंग के होते हैं यानी कि विजिबल नहीं होते हैं, हाँ या ना। और ये प्रवाह टेगमेन आच्छद कहते हैं, इनको टेगमेन आच्छद कहते हैं। पश्च पंख, पश्च पंख पंखों से ढके रहते हैं, है ना, और पंख पच पारदर्शी झिल्ली नुमा होते हैं और ये उड़ने में मदद करते हैं। कैसे होते हैं ये, उड़ने में हेल्प करते हैं। क्लियर होगी दोनों की बातें। अब देखें अपन आगे उदर, अब आ गए अपन टेन सेगमेंट पे। टेन सेगमेंट है उदर में, पेट में। नर व मादा दोनों उदर में दस खंडी होता है। भाई जो नर है जो मादा है वो कैसा है, उदर खंड दस होते हैं उसमें। सातवां जो होता है वो नौकाकार होता है, आठवां व नौवां जो होता है वो अधरक होता है। इसके साथ मिलकर ये एक जनन कोष्ठ, क्या बनाते हैं ये? जनन कोष्ठ या फिर जननिक कोष्ठ बनाते हैं। ठीक है, ये पूछा जाता है कि कौन से उधर के कौन से वाले पार्ट पर, कौन से वाले सेगमेंट पर नर जो है जननिक कोष्ठ पाया जाता है, तो ये आपका आंसर रहा। जिसके अग्रभाग में मादा जनन छिद्र, ठीक है, स्पर्मेथिकल छिद्र और सांपार्श्विक ग्रंथियां पाई जाती है, यानी कि मादा जनन छिद्र पाया जाएगा। फिर उसके बाद में स्पर्मेथिकल जो कि अपनी शुक्र गाहिका होती है, जहाँ पे स्पर्म कलेक्ट हो जाता है, स्टोर हो जाता है, और सांपार्श्विक ग्रंथियां पाई जाती है। ठीक है, नर व मादा दोनों केवल आठवां पृष्ठक ही सातवें खंड द्वारा ढका रहता है। जो नर व मादा दोनों में केवल जो आठवां पृष्ठक है वो सातवें खंड द्वारा ढका रहता है। नर मादा दोनों दसवें खंड पर, जो नर व मादा है वो कहाँ पर प्रेजेंट होंगे बच्चों? दसवें खंड पर एक जोड़ी संधि युक्त तंतु में गुदीय लूम होते हैं, यानी कि जो लास्ट वाला जो खंड होगा ये हो गया इसका गुदालूम, ये जो लास्ट वाला खंड है ये क्या हो गया इसका गुदालूम, और ऊपर जो इसके नवे और आठवें और सातवें खंड है वहां पर क्या हो जाएगा, इसके जनन अंग पाए जाएंगे। इतनी सी बात हमें यहाँ पर ध्यान देनी है। फिर उन लूमों के नीचे की ओर नर नौवें खंड में एक जोड़ी छोटे व धागे समान गुदा शुक होते हैं, मादा में शुक अनुपस्थित होते हैं, यानी कि जो मादा होगी उसमें गुदा नहीं होगा, है ना, शुक सॉरी शुक प्रेजेंट नहीं होगा, जबकि जो नर है उसमें शुक प्रेजेंट होगा। तो ये एक डिफरेंस भी क्लियर हो गया। इस तरीके से अपना कॉकरोच का यहाँ तक का पार्ट हुआ फिनिश। आपको समझ में आ गया अच्छे से कॉकरोच, अच्छे से समझना। जहां भी कोई प्रॉब्लम आ रही है, जो जो क्वेश्चन मैंने पूछे उसके आंसर मुझे चाहिए। जहां प्रॉब्लम आ रही है प्लीज बच्चे बताइए, ताकि अपन आगे और सुधार कर सके। फिर मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट के साथ में। धन्यवाद।